सत श्रियकाल दोस्तों, वेलकम टू पंजाब सेक्सेस मंत्रा कि उसी कोड दे सामने पेश होने हैं, इना चीजा नो देखने होएं काफी सारे जड़े सस्पक्त सुन देने या जिना जील आरेस्ट किता जांदा है, वो इते बेल ओर्टर्स दा सहारा लेंदे हैं, तब बेसिकली इड़े साढ़े कोल बेल ओर्टर्स ने या जड़े भी पर बेसिकली इस दे पीछे की रीजन सी, तो की गाइडलाइन सी इथे इशू किता गया है, तो क्योंकि लेड़े सामने प्रोला बेसिकली बेसिकली सी बिदेख से करने लेंगे उनने बीच बहुत हरे डिपक्त्सट ने ते आज जो दो पुलिस किसे बंदेन अप्यों आखे ठ प्रेस्ट कर लेंदी है दूसरे पात से यह थे बेसीकली हने सम्मण पर जा जा जानदा है तो इदर पुलीस की हुँदी है investigating officer की हुदा है कि वरी arrest भी कर लेता जानदा है तो बहुत सारा क्याइशन दे केस दे दौरान बेसीकली एक पर्सन ने Supreme Court ने विच याची का दायर किती जैसनूँ चल दे हुए Supreme Court ने जवाब था होया कि basically case the investigation इते चल रही सी ओगी इस case दी investigation दे हुए Supreme Court दे एक बैंच ने एथे कुछ गाइडलाइन्स नूँ इशू किता डाट इस रिगार्डिंग दा बेल अंड अरेस्ट ओर्डर्स अंड डाट इस विद दा कॉंपलेस्ट विद दा प्रोवीजन्स आफ दा सेक्शन 41 एफ दा कोड फोर दा क्रिमिनल प्रोसीजर 1973 इस नूँ देख दे होए कोड में कुछ गाइडलाइन्स नूँ जारी किता है तो आपा देख दे है की गाइडलाइन्स है तब बेसिकली पहला केस किसी का केस भी शुरुआत क्यों दिये इस प्रेजन्ट केस भी जोदो आपा गल कार देया पर्सन नू आरेस्ट नहीं किता जाँ लिया कि एक पर्सन नू लग्दा है की मेननों अरेस्ट किता जासकता है ता वो पहलना ही जाजदे सामने जांदा है ता एक bail application लेके कि मिनू bail दित्थी रवे ता इन्हू कींदे ऐ ऐ ऐ ऐ ऐ आन्टीईपेटरी bail ता इथे उस परसन नू सम्मन पेज जा गया सीगा हले arrest नहीं किता गया सीगा सिरफ सम्मन पेज जा गया सीगा ता परसन कोट दे सामने ता present नहीं होया ता उसने थे की किता, NTPPTree bail ले अप्लिकेशन फाइल कर देती, ता जदो court दे सामने presence नहीं होया सलगा, उसने इस behavior नो देख दे होए, court ने की किता, उसनी NTPPTree bail application नो रद कर देता, reject कर देता, clear, and इसने नाली उसने खिलाब non bailable warrant इशू कर देता, ठीक है, non bailable warrant इशू कर दे और जदो उस परसंदी bail application नो, यानि की anticipatory bail application नो रद किता गया, then he has filed a special leave to appeal petition that is in before of the Supreme Court of India. तर सुप्रीम कोट ने जदो basically petition नो लेके, एक ता तुसी पहला गलती किती, कि जर तो अनू संबन पेज़ जा गया, तुसी ये अरेस्ट, संबन पेज़ जा गया, तुसी ये थे हादिर नहीं होए, उस तो बाद तुसी ये एंटिसीपेटरी bail नहीं फाइल कर रहे हो, application फा ता investigation दे दोरान तुसी corporate ते कारी नहीं रहे, योकि investigation दे दोरान तुनो arrest ता बिल्कुल नहीं किता गया, तुसी पेज नहीं होए, तुसी पेज़ नहीं होए, तुन दूसरे पास से तुसी ये एंटिसीपेटरी bail application फाइल कर रहे हो, उड़ सतिंदर कुमार अंतिल जीदे ज अखील से कॉंसल कॉंसल फुर्दा एक्यूस ठीगे एक कोड दे सामने यह थे पेश होए ठीक है इनना ने कोड नूँ की किया इट इस अ मैंटर आफ रूटीम भाई लोर कोड्स वन्स दा चार्शिट इस पाइड दा एक्यूस इस अरेस्टेड बाई दा इन्वेस्टिगेट आफिसर की कर दे है परसंस नूँ अरेस्ट कर लिता जांदा हैगा एंड ओना नूँ कस्टिडी दे विच लेला जांदा हैगा ता इस करके इसे चीज़ दे बहाफ ते एथे एंटिसीपेटरी बेल अप्लिकेशन फाइल किता गा सिगा एंड जो दो परसंस नूँ एथे अ परसंस नूँ अरेस्ट कर लें ने संबन नहीं पेजा जांदा ता यह चीज़ इल्लीगल टेंशन दा एक मैंटर बहुत जाना इंडिया ने विच चलदा आ रहा उन इस मैंटर नूँ सुन्दे होई सुप्रीम कोट आफ इंडिया ने एथे कुछ गल्ला कही हैं बट उस त पंदे नूँ पिंजरे देविच बंद कर देता जावे यानि की जेल देमनर बंद कर देता जावे उन्हों आपा करने अरेस्ट करना डिटेन करना क्याल दा पुलिस हास वाइट पावर तु अरेस्ट अंडर दा कोड ओफ क्रिमिनल प्रोसीजर ऑप 1973 इन दा जोगिंदर केस्ट अरेस्ट अरेस्ट अंडिटेंशन इन पुलिस लोकप अफ पर्सन कान कॉस इनकलुकुलेबल हाम तु दा रेपूटेशन एंड सेल्फ एस्टीज नूँ कोर्ट ने बेसिकली एडमिट की था एंड ने निक्स नूँ आप तू रिमेंबर डाट इस बेल की हुंदा ह जिसदे खिलाब कोई केस चल दे होन ठीक है उसनों एथे टेंपरेरी एथे बेल कराना अरी बाहर लेकिन रिलीस कराना जिसदे चलते हुए कुछ पैसा आथे कोट दे वेच अप्लिकेशन दे नाल जमा करवाना पेंदा आएगा कंडिशन से तोरते ते उस बंदे नूँ ब से प्रैकर और debatingने पर्मीशन दे रिखानि क्रिया क्रिमिन稱 जश्रिक माई है सभिए फिन गंड इकमाना गश्रोंग और क्रेंद सब्सक्रावल कि और जास याज़ गारा Lapis मैं पारमोन करस प्रीम कोर्स पनावन कर्यान पॉर्ट और सब्सक्राब regard एक पूर the violation of basic human rights. This is the violation of basic human rights. कि police basically किसे नो किते भी arrest कर रहे हैं जिये. This is the violation of basic human rights. And it noted that the discriminant, arrest, are indicative of a colonial mindset and create the impression of India being a police state. This is the wording of the Supreme Court of India. कि सद़ा ज्टा स्प्रेस्टम हैगा. India जग present criminal justice system जी बहुत खराब है विकोज जीडे रूल्स एंड रागुलेशन्स ने कलोनियल टाइम डे चल दे आ रहे ने इननों कदी अपडेट ही नहीं किता हो गया क्लियर अरेस्ट नों एके बहुत सारे इशूस ने क्योंकि परसंस नों बिल्कु एलीगली अरेस्ट किता जानदा है गया इन्व प्रॉब्लम ऑफ ओवरक्राइडिंग ऑफ प्रिजन्स एंड विच हाज अटेंडेंट इशूस सच अस करॉप्शन क्राइम एंड हाइजीन विदिन दा प्रिजन्स एंड एन ओवर्वल्मिंग मेजोरेटी अफ दा इन्मेट्स आर अंडर ट्राइल्स तब बहुत सारे केस प्रिजन्स अंडर ट्राइल चल दे रेंदेने चल दे रेंदेने सडी है जेला पर दिया जानी ने पर दिया जारे ने परसंट बेसीकली एम एवी जेला देविच शड़े ने तब्रीम कोट में इस चीजनों लेकर कुछ गाइड लैंस इसु किती यां तब की ने सुप्री तो बाद, विद रिगार्स तुतिंदर गुमार अंतिल केस, दा कोट ने इशु किता specific direction and also called for the compliance report. रिपोर्ट मंगी है कि पुरी पुरी compliance report है निती जावे, ता कोट ने ते कि रिख्या कि investigating agencies जडियाने, इनना नो अपनी duties दा त्या रखना चाहिए है and that is to comply with the mandate of section 41 and 41A for the direction issued. होन 41 ते 41 है कि, 41A है कि, the section 41 and section 41A are the part of the code of criminal procedure code. तक what are these codes, what are these section, section 41 एथे केंदा है गाया, that is arrest can be made by the police without a warrant and mandates for reason to be recorded in writing for every arrest and non-arrest. पुलिस किसे भी परसन नो बिना warrant तो arrest कर सकती है, but reason तो अनू rating देविच लिखना पहेगा अपनी file देविच जाके कि, असी arrest क्यों किता, second, the section 41A एथे केंदा है गाया, that is notice to be sent by the investigating agencies before making an arrest in certain conditions, prescribed by the code, कि तो अनू पहला person नो notice पेजना पहेगा कि, असी तो अनू arrest कर रहे हैं, तो उस्तो बाद तुसी basically एथे person नो arrest कर सक दियो, that is section 41 and section 41A of the CRPC एथे define कर दा है, तो section 41 तो section 41A दिया guidelines नो ते आंदे विच रखने होए ही arrest कितार आवे, these are the guidelines of the supreme court and उस्तो बाद bail दिये तो गालां दिये, तो supreme court ने पहली एक चीज कही, कि इंडिया दे विच, bail नो लेके कोई भी एदा दा, rules नहीं है गया था, bail act वरगा एक procedure, bails नो अग्गे लेके जाने वास थे, bail procedure वास थे, bail act वरगा एक procedure, एक law एथे बनाया जावे, इंडिया दे विच, सरकार नो एक order दिता गया है, सरकार नो एक idea दिता गया, suggestion दिता गया है, कि the government may consider the introduction of a separate, separate law like a bail act, ठीक है, एड इस तो इलावा, basically, current guidelines, supreme court ने की रितिया ने, अगर कोई bail application जडी है, इसनो दो हफ्तिया दे विच, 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 डिस्पोस किता जाना जरूरी है, दो हफ्तिया दे विच, इसनो डिस्पोस किता जाएगा, एड अगर कोई एड शपोस किता जाएगा, इड़ा कोई जडीक है, इसनो अगर आगर, इसनो में प्रेम इंतिया अगर कोई और आगर कोई और यूर्स ऋब्रम बस्तों में मुझा आए तोर्च्ट स्पट्रप्त और गॉप्ट जजजसुट जग पो इन तो इन दो इन इन एंवेश्ट इन आड़ इन एंड्दी कि अडुगए इन एंडिस अंड़ एंडू इन इन प्रबिस अ उच्ट इन यूज स्टोंन इन कर रह चा लिए जीज चाले बिसीकली जड़े सदे पॉलिटिकल परसंस नहीं जस्क लाइक दा पॉलिटिशन्स मिनिस्टर्स एंड दे नेक्स तिंग इस तिंग इस तिंग ब्यूरोक्राट्स जड़ों तक ए अपनी ड्यूटी नूँ सही तरिक्केत नहीं लेके जानगे पूरे रून्स अंड रॉन्स दा फोलो अप नहीं होएगा ओधो तक बिसीकली डिड़ा सड़ाय थे क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में इस नूँ मेंडेट पूरी तरह सहील करना बहुत मुश्किल है तो इस करके ए बहुत एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर देने इन्डिया दे क्रिमिनल जस्टिस कोट नहीं थे क्या कि इनना गाइडलाइन्स नूँ फुल्फिल करन दे लहीं कुछ कंडिशन नूँ अथे फुलो किता जाएगा नाओ वट आप इस कंडिशन तो बीफॉलड बाइदा परसन ठीक है वा तूबाइदा अजंसीज दे अक्यूस्ट वस नॉट अरेस्ट दू अगर परसन पूरे टाइम ते पूरी कॉपरेशन कर दा जदो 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 जुरुरत पेंदी इन्वेस्टिकेशन ओफिसर नूँ औरे सामने पेश हुंदा ता इना केस दिवेट बेल अप्लिकेशन नूँ फोलॉप किता राएगा निडिए अप्लिकेशन रहता तस्या ल जदो परसन ने कॉपरेट नहीं किता ता कॉपरेशन बहुत ज़रूरी है उस तो बाद सुप्रीम कोट ने की किता हैगा ओफेंसिस नूँ चार केटगरीज दे विच वंडिया ठीक है पूर्द प्रपोस्टिव एप्लिकेशन आप दीज गाइडलाइन तो कोट हाज ख्लासिफाइड्स दा ओफेंसिस इन्टू फोर ब्रोर्ड केटगरीज दा केटगरी ए केटगरी बी केटगरी इस बीच इनननु लेके यह उस्तो बाद होज़े ओफेंस बिसिकली जिनननु लेके फांसी दीस तदाब करना ठीक है किसे नूँ जानू मारत दी कोशिश करना या बार देना यहोजी केसि जिननों पाई हैनियस ओफेंसिज भी कहने है उस पाद स्पेशल ओफेंसिज टेक है आँ स्पेशल एक्स ने जड़े जड़े इस पेशल केसिज ने जस्ट लाइक नार्कोटिक्स ट्रॉग्स और साइकॉट्रोपिक स्थेट अगया प्रिमेंशन अगर बेसिकली डिड़ा एक्यूज एगा कॉपरेट नहीं करदा अगर ओकॉपरेट नहीं करदा ठीक है ता एथे उसनों ए गाइडलेंस उसने लही वैल्यूट नहीं नहीं है टर ओर कंषभ प्रिम गोटीड नहींutetर लिड़ एक्यूज लगख कर दाब आपकेट लो गाल कर दाइड है लाख कवरेट फाल परिम एगाट कर देख राद करदा होर्सक्स ट्रार्सान रीजूट एक्यूज मेर्स औरस एक्यू आ एक्यूजा नहीं पराद प्र केटेगरीस दे विच इथे दर्शाय आगया आगया उस केस नो चल दे होई इथे अगर कोई परसन एक्यू सुन दा है ता उसमें इंट्रीम बेल कोर्ट दे दौरा देती दा सकती है कोर्ट ने इस चीज नो असेप्ट किता ता एक कुछ गाइडलाइन्स ने जडिया है थे इ direction issued by the court from time to time with respect to the constitution of special courts the high court in consultation with the state governments will have to undertake and exercise on the need for special courts the vacancies in the position of presiding officers of the special courts will have to be filled up immediately हाँ जी जडिया भी vacancies यते चो special courts ते विच होन गया presiding officers नो लाएके उनना नो जल्दी तो जल्दी फिल किता राएगा हाई courts दो भी एते requirement होईगी स्टेट दिना अल concert करके special courts ना गठन भी एते कर सकती है तो special courts ते भी ने presiding officer होंगे उननों एते appointment किता राएगा तो state lawyer order नो maintain करन वास्ते court ते basically orders ने उननों पूरी तरह follow करन दी कोशिश करेगी ना वट अब अउन्डर ट्रायल प्रिजनर्स और अंडर ट्रायल प्रिजनर्स ने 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 अरस्ट किता गया है का जेल पर यह ने ओगर क्राउड हो रही है तो हाई कोट्स ने इथे दा हाई कोट्स हाव बिन डिरेक्टेड वाई अपेक्स कोट्स सुप्रीम कोट्स ने हाई कोट्स नो एथे orders देते होई है कि जेडे basically एथे persons ने ठीक है अंडर ट्रायल प्रिजनर्स ने जेडे की एथे bail conditions ने नाल एथे complete नहीं कर दे तो उननों लेके किंदा किंदा की guidelines ने हो सकती है ने after doing so the action will have to be taken in the light of section 440 of the court facilitating their release and under section 440 the amount of bond shall not be excessive and the high court and the session courts may reduce the amount section 440 of CRPCD जदो मैं गल करदा इस दे वे जदो किसे person नो अंडर ट्राल persons नो एथे release कितना ना होंदा वस भी bail नो लेके एथे board amount एथे fix कितना ना है गया and that should not shall not be excessive high court ते lower court ने को अथारटी हुन दी है कि ओं amount नो एथे reduce कर सकदे ने clear data amount the amount defined by the magistrate or presiding officer पुलिस officer पुलिस officer या magistrate ने एथे data होते अमाउंट fix किता है का board amount fix किता है गया high court ने को लिया lower court ने को अथारटी हुन दी है कि they might reduce the amount and these are the guidelines for the under trial prisoners so high court ने high court नो एउडर दिते गे ने supreme court द्वारा and बाकि supreme court या बेल नो लेके applications नो लेके यह तर इडिया guidelines ने आपा समझिया ने बेल स्मुल लेके Supreme Court ने सिद्धा क्या रिता है कि सरकार जड़ी है एक बेलक्त लेके आवे इसरकार जड़ी है एक बेलक्त लेक्त लेके आवे so these are these are the new guidelines by the Supreme Court of India and the for the rule of law for the governance this is very important as the GS2 prospective so it's all for the day कोई भी डाउट होँए था तो असी comment section दे पुछ सकते हो and if you are referring for the PPSC cooperative inspector exam we have launched a test series for that and test series दे लेवल ली असी एक test series दे एक demo test असी तन्हों अलड़ी provide किता हैगा Saturday Telegram channel दे विच अवेलेबल है test of the PDFC format दे विच शेर किता हो है it's all for the day thank you so much